आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है कभी-कभी एक वायरस द्वारा एक बैक्टीरियम पर आक्रमण करने पर न तो वायरस की मृत्यु होती है और न ही बैक्टीरियम की, यह घटना कहलाती है। जैसे कि हमारा पहला ऑप्शन दे रखा है हमें लाइसोगेनी, दूसरा ऑप्शन दे रखा है हमें वायरल स्टेबिलिटी, तीसरा ऑप्शन दे रखा है हमें एड्सॉर्प्शन, चौथा ऑप्शन हमें दे रखा है पेनिट्रेशन। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है जो लाइसोजेनी, उसमें क्या होता है, जो जीवाणु भोजी का जो आनुवांशिक पदार्थ होता है, यानी कि जो वायरस रहता है, जो वायरस रहता है उसका जो आनुवांशिक पदार्थ रहता है, वायरस का जो आनुवांशिक पदार्थ रहता है वह उस जीवाणु के गुणसूत्र से जुड़ा रहता है। किससे जुड़ा रहता है? जीवाणु के जो गुणसूत्र रहते हैं उससे जुड़ा हुआ रहता है। ठीक है, फिर क्या होता है कि जो कोशिका क्या हो जाती है, सक्रिय होकर स्वयं प्रतिकृत कर लेती है। ठीक है, जिसके कारण क्या हो जाता है कि अगर जो वायरस रहता है वह अगर किसी बैक्टीरिया पर अटैक करता है, यानी कि कोई जीवाणु भोजी जीवाणु पर आक्रमण करता है, तो ना ही तो उस वायरस की मृत्यु होती है, ठीक है, वायरस की मृत्यु नहीं होती है और ना ही उस जीवाणु की मृत्यु होती है, जीवाणु की मृत्यु नहीं होती है। ठीक है, दोनों की ही मृत्यु नहीं होती है। और इसको क्या कहते हैं हम, इसको हम कहते हैं लयजनकता भी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं यह? यह लयजनकता भी कहलाते हैं, साथ ही साथ इन्हें लाइसोजेनी भी कहा जाता है। दूसरा क्या है, वायरल स्टेबिलिटी, यानी कि जो वायरस रहता है उसमें कितनी स्टेबिलिटी यानी कि कितनी स्टेबिलिटी होती है उसके बारे में बताया गया है। ठीक है, तो यह है जो वायरस रहता है, क्या रहता है, जो वायरस रहता है उसके जीवन चक्र के बारे में बताया गया है। किसके बारे में बताया गया है? वायरस के जीवन चक्र के बारे में। ठीक है, अब हमारा जो तीसरा ऑप्शन दे रखा है वह दे रखा है हमें एड्सॉर्प्शन। एड्सॉर्प्शन यानी कि अधिशोषण। क्या होता है, जो एड्सॉर्प्शन होता है वह क्या कहलाता है, वह कहलाता है अधिशोषण। अर्थात कि जो अणु रहते हैं, क्या होते हैं, जो जीवाणु तथा जो अणु रहते हैं उनका किसी सतह पर चिपकना, क्या किसी सतह पर चिपकना क्या कहलाता है, अधिशोषण कहलाता है। ठीक है, तथा जो अंतिम ऑप्शन है वह क्या दे रखा है हमें, पेनिट्रेशन। पेनिट्रेशन यानी कि भेदन, मतलब कि किसी चीज में उसको भेदना यानी कि पेनिट्रेट करना या फिर उसको इंजेक्ट करना, ठीक है, यह क्या कहलाता है? पेनिट्रेशन कहलाता है। तो हमने हमारे चारों ऑप्शंस को देखा तो हमें हमारा जो सही उत्तर है वह लग रहा है पहला। जो लाइसोजेनी होती है वह क्या होती है? वह होता है कभी-कभी जो वायरस बैक्टीरिया पर आक्रमण करते हैं जिसके कारण वायरस की मृत्यु भी नहीं होती है और बैक्टीरियम की मृत्यु नहीं होती है, वह कहलाती है लयजनकता। ठीक है, तो यह हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। बाकी के जो तीनों ऑप्शन है वह हमारे प्रश्न के मुताबिक सही नहीं लग रहे हैं, इसलिए तीनों ऑप्शन गलत हैं। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।